कक्षा दूसरी के बच्चों, चलिए आज हम एक कहानी सुनते हैं। और इस कहानी का जो नाम है वो है ऊंट और सियार। ठीक है, कहानी का नाम है ऊंट और सियार। और यह कहानी आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक के पेज नंबर अंठावन पे है। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए अब कहानी में क्या क्या है। जंगल में एक ऊंट रहता था। कौन रहता था? ऊंट। और एक सियार भी। जंगल में एक ऊंट रहता था और एक सियार भी। दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। वाह, बहुत अच्छी बात है। दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। एक दिन सियार ऊंट से बोला, एक दिन सियार ऊंट से बोला, जंगल के बाहर खेत में मीठे बेर का पेड़ है, चलो आज तो उसी के बेर खाए जाएं। और दोनों चल दिए। कौन दोनों चल दिए? ऊंट और सियार। रास्ते में एक नदी मिली। रास्ते में क्या मिली? नदी। देखिए इस चित्र में आप देख सकते हैं यहाँ पे नदी है, है ना। तो फिर क्या हुआ? सियार बोला, दोस्त मैं नदी कैसे पार करूं? बच्चों आपको पता है सियार तो बहुत छोटे आकार का होता है और नदी बहुत गहरी होती है, तो इतनी बड़ी नदी में सियार कैसे पार करेगा? तो सियार बोला, दोस्त मैं नदी कैसे पार करूं? ऊंट बोला, तुम मेरी पीठ पर बैठ जाओ। सियार ऊंट की पीठ पर बैठ गया। नदी पार करके खेत में पहुंचकर दोनों बेर खाने लगे। ठीक है, थोड़े बेर खाकर ही सियार का पेट तो भर गया, पर ऊंट का पेट बड़ा था। थोड़े बेर से उसे कुछ नहीं हुआ, वह लगातार खाए जा रहा था। ठीक है, सियार बोला, ऊंट भाई मेरा पेट तो भर गया, अब मेरा मन गाना गाने का कर रहा है। लो, किसको, किसने कहा ऐसा? ऐसा सियार ने कहा कि अब मुझे गाना गाने का मन कर रहा है। ऊंट बोला, ऐसा मत करना, अभी मेरा पेट नहीं भरा है। यदि तुम गाओगे तो खेत का मालिक आ जाएगा।
तो ऊँट ने ठीक ही कहा ना कि अभी तुम गाना मत गाओ। लेकिन सियार न माना, वह ज़ोर ज़ोर से गाने लगा। आवाज़ सुनकर खेत का मालिक आ गया। देखिए, इस चित्र में आप देखिए, है ना? अब बेचारा ऊँट जो है पिटाई खा रहा है है ना? मार खा रहा है। तो फिर से पढ़ता हूँ इसे। लेकिन सियार न माना, वह ज़ोर ज़ोर से गाने लगा। आवाज़ सुनकर खेत का मालिक आ गया। उसे देखते ही सियार तो भाग गया। पर किसान ने ऊँट की खूब पिटाई की। मार खाकर ऊँट वापस जंगल लौटने लगा। रास्ते में सियार फिर मिला और बोला, दोस्त, मेरे कारण ही तेरी ऐसी हालत हुई। ऊँट चुप रहा। रास्ते में फिर वही नदी मिली। रास्ते में अब जाते समय नदी मिली थी तो लौटते समय नहीं मिलेगी क्या? है ना? वही नदी मिली। सियार फिर बोला, मैं नदी कैसे पार करूँ? ऊँट बोला, तुम मेरी पीठ पर बैठ जाओ। सियार झट से ऊँट की पीठ पर बैठ गया। उस दिन पानी का बहाव खूब तेज था। बीच नदी में आने पर ऊँट ने कहा, कितना ठंडा पानी है, मेरा तो नहाने का मन हो रहा है। इतना सुनकर सियार डर गया और बोला, ऐसा मत करना, नहीं तो मैं बह जाऊँगा। नहीं तो मैं बह जाऊँगा। मैं तो अभी नहाऊँगा, कहकर ऊँट ने झट से डुबकी लगाई और सियार सचमुच पानी में बह गया। तो बच्चों, जैसे को तैसा हो गया, है ना? तो इस कहानी का जो नाम है ऊँट और सियार, इसका एक नाम और हो सकता है बच्चों, जैसे को तैसा। जिसने जैसा किया उसे वैसी सजा मिली, है ना? तो ऊँट ने तो अब दोस्ती ठीक ठीक निभाई थी, लेकिन सियार को दोस्ती निभाना नहीं आया था, जिसकी सजा उसे मिल गई। ठीक है बच्चों तो कहानी यहीं समाप्त होता है।